अब हर जाति, हर समुदाय, हर प्रदेश और हर रंग के लोग डेमोक्रेसी की चिंता करते हुए सड़क पर हैं, लेकिन सरकार जो बैठी है उससे इसकी चिंता नहीं है। तो इससे आप बिल्कुल बता सकते हैं कि जब सड़कें इस तरह से आवाज़ उठा रही हैं तो ये सीधा सा संदेश है ये तानाशाहों को कि आप केवल भारत के सेकुलरिज्म को खतरे में डाल करके नफरत की सियासत से अपनी कुर्सी बचाने का काम नहीं कर रहे, आप इस देश के लोकतंत्र की जो गहरी बुनियादें थीं उनको खोखला कर रहे हैं। और इसका परिणाम ही ये है कि इस तरह के सर्वे सीधे-सीधे वो बात कह रहे हैं, क्योंकि आप जो इस देश की हालत है उसे गोदी मीडिया तो दिखाएगा नहीं। मीडिया उन्हीं कारपोरेट घरानों के हाथ में खेल रहा है जिन्होंने इन तानाशाहों की सरकारें बनाई। तो वो मीडिया अपना काम कर रहा है कि आम जनता को सच और हकीकत से दूर रखा जाए, उसमें वो मीडिया सफल है, मेन स्ट्रीम मीडिया, जिसे हम लोग मोनो स्ट्रीम मीडिया भी कहते हैं। तो वो मीडिया अपना काम बखूबी कर रहा है।
लेकिन सरकार कह रही है कि इंडेक्स सही नहीं हो सकता।
आरएसएस, देखिए वही तो मैं कह रहा हूं, आरएसएस अपना काम बिल्कुल उचित ढंग से कर रहा है। तो अब ऐसे में जो सच है वो सत्ता का सच वह है जो सत्ता बोल रही है, और जिस सच को आम जनता तक ले जाने के लिए अरबों रुपए खर्च करके पूरा कैबिनेट, पूरा कैडर उतार करके CAA के पक्ष में माहौल बनाने के लिए जा रही है।
हम्म
ऐसा कभी दुनिया में नहीं हुआ, देश की बात छोड़िए। तो ऐसे में जो सच हकीकत में लोकतंत्र के पक्ष वाला है वो जनता के पास है। लोहिया जी कहा करते थे कि जब सड़कें खामोश हो जाएं तो संसद आवारा हो जाती और जिंदा कौमें पांच साल इंतजार नहीं करती। तो ऐसे परिदृश्य में सीधे तौर पे दिख रहा है लोकतंत्र पर इससे बड़ा खतरा कभी नहीं था, लेकिन इस सच को तानाशाहों की सरकारें कबूल नहीं करेंगी। तो जो भरोसेमंद न्यूज़ पोर्टल हैं वो दिखा रहे हैं गरीबी में आप, भुखमरी में आप, कुपोषण में आप सबसे आगे बढ़ते जा रहे हैं, आपका इंडेक्स बढ़ता जा रहा है। दूसरी तरफ अशिक्षा में आप इतना नीचे जा रहे हैं कि आपके विश्वविद्यालय दुनिया के रैंकिंग में नहीं है।
नहीं है।
बेरोजगारी में अब किसानों की आत्महत्या दर से ज्यादा बेरोजगारों की आत्महत्या दर हो गई। जीडीपी अपने न्यूनतम स्तर पे आ गई है। अर्थव्यवस्था में जो मंदी की हालत है वो एकदम साफ जाहिर है। तो यह सच तो जनता का है, आम आवाम का है, लोकतंत्र का असली चेहरा है, जिसे मीडिया नहीं दिखाएगी और यह सत्ता इसे कभी कबूल नहीं करेगी।
सर आपने CAA की बात करी, लेकिन योगी जी का एक बयान आता है, अपनी सभा में कहते हैं कि इन्होंने जो लोग हैं इन्होंने अपनी महिलाओं को आगे कर दिया, उन्हें सड़क पे छोड़ दिया, ले लेके कंबल रजाई, और खुद आप रजाई में बैठे हुए हैं। तो कैसे देखते हैं इस बात को?
देखिए, भारत जैसे देश में लैंगिक तौर पे, जातिगत तौर पे और तमाम इस तरह के पहचानों के आधार पे एक बेहद बीमार मानसिकता सदियों से चली आ रही है। वो महिलाओं के दमन के इतिहास से लबरेज है, वो जातिगत दमन के आधार पर रही है। वही दोनों तीनों चीजें आज सामने दिख रही हैं।
तो क्या सीएम योगी बीमार हैं?
तो मैं उन्हें उस बीमारी का शिकार मानता हूं जिस बीमारी का शिकार भारतीय मानस रहा है, जो सत्ता चलाता रहा है, जो घोर महिला विरोधी, घोर बहुजन विरोधी, गरीब विरोधी, कमजोर विरोधी, कामगार विरोधी रहा है। तो आज पहली बार इस देश में हो रहा है। आमतौर पर पुरुष आंदोलनों में शरीक हुआ करते थे, महिलाएं बिना किसी पॉलिटिकल पार्टी के मोटिवेशन के, बिना किसी लीडरशिप के, वो लोकतंत्र को बचाने, संविधान को बचाने, अपने इस देश को बचाने के लिए। और जाके देखिए उनकी तस्वीरों पे कौन है, सावित्रीबाई फुले और फातिमा शेख, और वो अपने जुनून से सड़क पर हैं। उनका यह भद्दा मजाक, यह बीमार मानसिकता का परिचायक है, जिसे मठ चलाने नहीं आया वह देश और राज्य चलाने बैठा है। ऐसे अजय सिंह बिष्ट से, जिसको पता ही नहीं कि आज़ादी लफ्ज की मानी क्या है, उसे आज़ादी लफ्ज के इस्तेमाल पर कहता है राजद्रोह लगाएंगे, बदला लो। अरे वो वही व्यक्ति है जिसको मुख्यमंत्री की कुर्सी केवल इस बिसात पे मिली थी कि वह उत्तर प्रदेश का ऐसा नेता था जो सबसे ज्यादा जहरीला नफरत भरा भाषण देना, यही उसकी यूएसपी रही है।